नमस्कार, मेरा नाम है तान्या कसौधन और आप देख रहे हैं TV24। पीरा दा महापीर तू है, फक्कल एवं फकीर तू है, हादसा भी ते मीर तू है, रूदा असल शरीर तू है, सब बहना दा वीर तू है, शुरू भी तू अखीर तू है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सिखों के दसवें और अंतिम गुरु Guru Gobind Singh जी की। आज जिनकी जयंती पूरे देश भर में मनाई जा रही है, जिन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। सिखों के नवे गुरु गुरु तेग बहादुर के पुत्र Guru Gobind Singh ने पिता की मृत्यु के बाद महज नौ वर्ष की आयु में गुरु की गद्दी संभाल ली। गुरु गोविंद ने सिखों को पंचकाकर धारण करने के लिए कहा था, जिसमें कंघा, कृपाण, केश, कड़ा और कच्छा शामिल था। आज भी उनके बताए नियमों का लोग पालन करते हैं। Guru Gobind Singh जी अपने जीवन काल में हमेशा दमन और भेदभाव के खिलाफ खड़े रहे, इसलिए लोगों के लिए एक महान प्रेरणा के रूप में उभरे हैं।